नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राकेश और आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे ऑक्सी श्वसन एवं अनॉक्सी श्वसन में अंतर। जैसे कि प्रश्न है, ऑक्सी एवं अनॉक्सी श्वसन में अंतर लिखिए अथवा वायवीय एवं अवायवीय श्वसन में अंतर लिखिए। उत्तर है, ऑक्सी एवं अनॉक्सी श्वसन में निम्नलिखित अंतर है। एक साइड लिखेंगे ऑक्सी श्वसन और दूसरी साइड लिखेंगे अनॉक्सी श्वसन। पहला अंतर है, इसमें ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। ऑक्सी श्वसन में ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, इसमें ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। अनॉक्सी श्वसन में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। दूसरा अंतर है, इसमें भोज्य पदार्थों का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है। ऑक्सी श्वसन में भोज्य पदार्थों का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है, इसमें भोज्य पदार्थों का अपूर्ण ऑक्सीकरण होता है। अनॉक्सी श्वसन में भोज्य पदार्थों का अपूर्ण ऑक्सीकरण होता है। तीसरा अंतर है, इसमें अड़तीस एटीपी का निर्माण होता है। ऑक्सी श्वसन में अड़तीस एटीपी का निर्माण होता है, इसमें दो एटीपी का निर्माण होता है। अनॉक्सी श्वसन में दो एटीपी का निर्माण होता है।
चौथा अंतर है ऑक्सी श्वसन का उत्पाद CO2 और H2O होते हैं। ऑक्सी श्वसन का उत्पाद CO2 अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड और H2O अर्थात जल होते हैं। अनॉक्सी श्वसन का उत्पाद एथिल एल्कोहल और CO2 होते हैं। अनॉक्सी श्वसन का उत्पाद एथिल एल्कोहल और CO2 अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड होते हैं। पांचवा अंतर है, यह क्रिया अधिकांश जीवों में होती है। ऑक्सी श्वसन की क्रिया अधिकांश जीवों में होती है। यह क्रिया बहुत कम जीवों में, बहुत बहुत कम जीवों, सॉरी यहाँ पर मैं लिखना है, बहुत कम जीवों में होती है। अनॉक्सी श्वसन की क्रिया बहुत कम जीवों में होती है। छठवां अंतर है, यह क्रिया कोशिका द्रव्य और माइटोकॉन्ड्रिया में पूर्ण होती है। ऑक्सी श्वसन की क्रिया कोशिका द्रव्य और माइटोकॉन्ड्रिया में पूर्ण होती है। यह क्रिया कोशिका द्रव्य में ही पूर्ण हो जाती है। अनॉक्सी श्वसन की क्रिया कोशिका द्रव्य में ही पूर्ण हो जाती है। तो हे गाइज, यदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, comment करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।